नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? स्वागत है आप सबका। मैं हूं बुक लवर और आप देख रहे हो Jaipur booktuber. और यहाँ आपको मिलती हैं बुक से रिलेटेड हर तरह की वीडियोस, वो भी हर मंडे, थर्सडे और सैटरडे को। और अब तक इस बुक के अंदर टोटल फाइव चैप्टर हैं, जिनमें से अपन ने पहले के दो चैप्टर की एक्सप्लेनेशन कर ली है। और आप चाहो तो मैं आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, नहीं तो आप एक चैनल पे जाके पूरी पर्टिकुलर प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप उसमें भी देख सकते हो। और आज हम इस बुक के थर्ड पार्ट को स्टार्ट करेंगे और थर्ड पार्ट का नाम है एलिसिया ब्रेंसन्स डायरी। तो चलो बिना देरी करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगस्त एट। आज मेरे साथ एक बड़ी अजीब सी घटना हुई। मैं कई दिनों से एक आदमी को देख रही हूँ जो मेरे घर के बाहर से मुझ पर नज़र रख रहा है। पहले मुझे लगा कि हो सकता है वो शायद कोई पेंटर हो जो यहाँ पे पेंटिंग करने के लिए कोई अच्छी जगह ढूंढ रहा हो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। एज आ पेंटर होने के नाते मैं इतना तो समझती हूँ कि पेंटर किस नज़र से देखता है और उसकी नज़र मुझे वैसे बिल्कुल नहीं लगी थी। मेरे दिमाग में दूसरा ख्याल ये आया था कि हो सकता है वो कोई मुसाफिर हो जो बस का इंतज़ार कर रहा हो, लेकिन उसके सामने से गाड़ियाँ आ जा रही थी और उसे उनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। वो तो बस एक नज़र गड़ाए हमारे घर को देख रहा था, या फिर शायद खिड़की के आर पार वो मुझे देख पा रहा हो, मुझे नहीं पता था। मैं अपने मन को बड़ा तसल्ली देने की कोशिश कर रही थी कि हो सकता है वो इसी लाइन में कोई घर खरीदने की कोशिश कर रहा हो और शायद उसी हिसाब से वो यहाँ आया हो घर देखने के लिए। लेकिन मेरे सारे ख्याल उसकी हरकतों के सामने फीके पड़ रहे थे। नहीं चाहते हुए भी उसकी हरकतों पर मुझे बहुत ज़्यादा शक हो रहा था। लेकिन मैं इतना तो जानती थी कि घर के बाहर से वो मुझे इतने साफ तरीके से नहीं देख पाएगा। अगर सही एंगल पे खड़ा हो तो ही शायद वो धूप की रोशनी में मुझे देख पाए। वो थोड़ा सा चुप के मेरे घर की तरफ देखता रहता है और ये आज कोई नई बात नहीं है, मैं इसे काफ़ी दिनों से नोट कर रही हूँ। पहले तो मैंने इसको आने जाने दिया, लेकिन अब ये बात हद से ज़्यादा बिगड़ चुकी है। वो हमेशा चश्मा और टोपी पहने रहता है, इसलिए वो मुझे कुछ साफ नज़र भी नहीं आता और हमेशा दूर से देखता रहता है। मुझे नहीं पता ये कौन है, शायद ये कोई भी हो सकता है, लेकिन क्यों, मैं ही क्यों या फिर हमारा घर ही क्यों, आखिर इसका क्या इरादा है मैं नहीं जानती। और अब इसका यहाँ होना मुझे परेशान करने लगा है। अगस्त टेन। आज मैं जीन फेलिक्स मार्टिन के साथ प्ले देखकर वापस घर आई, गैब्रियल के मना करने के बावजूद भी। प्ले देखने के बहाने से मार्टिन मुझे पुराने पल याद दिलाने की कोशिश कर रहा था। शायद वो मुझे इमोशनल करके ये मेरे मुंह से बुलवाना चाहता था कि मैं भी उससे दूर नहीं होना चाहती, मैं उससे अभी भी कांटेक्ट में रहूँ, शायद वो यही चाहता था। लेकिन मैं उसकी आर्ट गैलरी छोड़ने का मन बना चुकी थी। प्ले बहुत अच्छा था और मैं अल्सेस्टिस के किरदार की दीवानी हो चुकी थी। मैं उसकी पेंटिंग बनाना चाहती थी जिस लड़की ने यह किरदार निभाया था, क्योंकि उसकी खूबसूरती तो देखते ही बनती थी।
एक बार तो मेरा मन करा कि क्यों ना क्यों ना मैं मार्टिन से कहूँ कि मुझे वो लड़की चाहिए, मुझे उसकी पेंटिंग बनानी है, उससे अपॉइंटमेंट फिक्स करो, उसके मैनेजर से मिलो, कुछ भी करो। लेकिन फिर दूसरे ही पल मुझे याद आया कि अगर ऐसा हुआ तो मुझे फिर से कुछ समय और के लिए मार्टिन को झेलना होगा। इसलिए मैंने ये थॉट मेरे दिमाग से तुरंत बाहर निकाल दिया। उसके बाद मार्टिन बोला कि चलो थोड़ा ड्रिंक करते हैं, उसके बाद घर चल चलेंगे। मैंने उसे मना करा, मैं बहुत थक गई हूँ और मैं यहाँ एक पल भी नहीं रह सकती। उसके बाद मार्टिन मुझसे फिर वही बकवास करने लगा, क्या तुम चाहती हो सब खत्म हो जाए? तुम्हें याद है हमारे साथ बिताए पल कितने अच्छे थे, तुम स्कूल में कुछ और थी, आर्ट स्कूल में, तुम ऐसी बदल क्यों गई हो? मैं उसकी बातों में ज़रा भी इंटरेस्ट नहीं दिखा रही थी और शायद अब वो मार्टिन भी कोशिश करता हुआ मुझ पर बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो चुका था। उसने जाने से पहले मुझे एक बात कही कि तुम अपने आसपास के लोगों पर बहुत ज़्यादा भरोसा करती हो, वो तुम्हें धोखा देंगे, तुम सावधान रहना, तुम्हारा ऐसे किसी के ऊपर भी भरोसा करने की आदत अच्छी नहीं है। इससे पहले मैं समझ पाती या उसे कुछ पूछ पाती कि वो ऐसा किस लिए कह रहा है, वो वहाँ से चला गया। और चला भी नहीं गया, दरअसल वो भीड़ में गायब हो गया, मुझे नहीं पता कहाँ। वो बिल्कुल ऐसे गायब हुआ था जैसे वो आदमी रोज़ गायब हो जाया करता था। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या कहूँ। अगस्त 11, आज मैंने फिर से उस अनजान आदमी को देखा। वो हमेशा से थोड़ा दूर खड़ा था आज। शायद उसे पता चल गया था कि मैं भी उसे देख रही हूँ और इसलिए वो अब पहले से ज़्यादा सावधानी बरतने लगा था। पार्क में लोगों की भीड़ के बीच गुम होने की नाकाम कोशिश कर रहा था वो बेचारा, लेकिन उसका पहनावा था जो उसे अलग ही बना रहा था सबसे। आखिर गर्मियों का मौसम है लंदन में, और इस मौसम में यहाँ इतनी बड़ी टोपी लगाए, एक ओवरकोट और काले भूरे रंग के कपड़े पहन के कौन बैठा रहता है, मफलर और चश्मे के साथ वो भी। मुझे उसकी ये हरकतें बड़ी बेगानी और बचकानी सी लगने लगी थी। मैंने गैब्रियल को फ़ोन करके इस बारे में बताने की सोची, लेकिन तभी मुझे याद आया कि वो बिज़ी होगा और मेरे इस तरह कॉल करने पर वो ज़रूर से गुस्सा होगा। और मैं वैसे ही इस आदमी की वजह से और मार्टिन की वजह से बहुत परेशान थी और मैं नहीं चाहती थी कि थोड़ी और परेशानी मेरे गले लगे, इसलिए मैंने गैब्रियल को फ़ोन नहीं करना ही ज़्यादा सही समझा। अगस्त 13, वो मुझे आज फिर दिखा। मैंने इस बार ये बात गैब्रियल को बताई। गैब्रियल का पहला शक जीन फेलिक्स मार्टिन पर गया। उसने कहा कि ज़रूर से वही है जो तुम्हें परेशान कर रहा है, वो तुम्हें डराना चाहता है ताकि तुम फिर से उसके पास चली जाओ या फिर एज अ फ्रेंड के तौर पे उससे बात करना शुरू कर दो फिर से। ये ज़रूर से उसी की बुरी हरकत है। तुम ज़रा मुझे उसके नंबर दो, मैं उसे वार्निंग दे देता हूँ कि आइंदा से ऐसी कोई भी हरकत ना करे।
उसने मुझसे पूछा कि ज़रूर से जीन फेलिक्स होगा, तुम्हें क्या लगता है? मैं हाँ भी कहना चाहती थी और नहीं भी, क्योंकि कदकाठी में वो जीन फेलिक्स जितना ही था, लेकिन मुझे यकीन था कि वो इतनी गिरी हुई हरकत कभी नहीं कर सकता। गैब्रियल ने मुझे झूठी तसल्ली दी और कहा, मैं तुम पे यकीन करता हूँ, लेकिन हो सकता है कि तुम्हारा ये वहम हो। मुझे उसकी ये बात ज़रा भी पसंद नहीं आई। आखिर वो ऐसा कह कैसे सकता है? क्या उसे अपनी बीवी पर इतना भी भरोसा नहीं है कि मैं पागल नहीं हूँ, मुझे कोई इंसान सही में दिख रहा है? अगस्त फोर्टीन। मैं सुबह जल्दी उठी ये देखने के लिए कि अगर वो आदमी बाहर हो तो मैं उसे गैब्रियल को दिखाऊं, ताकि उसको मुझ पर यकीन हो जाए कि मैं कोई वहम में नहीं जी रही हूँ, असल में कोई है जो हमारे घर को देखता रहता है। लेकिन वहाँ कोई नहीं था। मैं पार्क में चली थोड़ा मन बहलाने के लिए, लेकिन मुझे वहाँ भी हर वक्त यही लगता रहा कि ज़रूर मुझे कोई देख रहा है, कोई है जो मुझ पर नज़र रखे हुए है हर वक्त। घर वापस आते वक्त मुझे वो आदमी दिखा। मैं चिल्लाकर कहने लगी, जीन फेलिक्स, यह बिल्कुल अच्छा नहीं है, तुम मुझे अकेला छोड़ दो और तुम चाहते क्या हो? मैंने तभी उसकी फ़ोटो ली और चिल्ला के कहा, मैंने तुम्हारी फ़ोटो ले ली है, अगर कुछ भी करने की कोशिश करी तो मैं ये फ़ोटो पुलिस को दे दूंगी। मैं फिर अपने घर की तरफ चलने लगी। मैं मुड़ मुड़ कर रास्ते में देख रही थी कि वो पीछा तो नहीं कर रहा। वो मुझे कहीं नहीं दिखा। मैं जैसे ही घर में पहुंची और पर्दे लगाने के लिए खिड़की के पास गई, वो आदमी फिर से बाहर खड़ा था। अब मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं करूं तो करूं क्या। और उसी वक्त घर के मेन दरवाजे पे मुझे किसी के नॉक करने की आवाज़ आई। पीछे से चिल्ला रही थी बारबी हेलमैन, वही हमारी पड़ोसी। मुझे उससे बात करना बिल्कुल पसंद नहीं था। पता नहीं क्यों वो हमेशा मेरे गले पड़ा रहा करती थी। वो अंदर आ गई और हम बात करने लगे। मेरी नज़र उससे बात करते करते एक बार और खिड़की की तरफ गई और अब वो वहाँ से जा चुका था। मैं बहुत डर चुकी थी और शायद बारबी को ये बात महसूस हो गई थी। उसने मुझसे पूछा कि क्या हुआ, तुम ऐसी डरी डरी सी क्यों लग रही हो? मुझे नहीं पता कि उस वक्त मेरे दिमाग में क्या चल रहा था, पर मैंने बिना सोचे समझे बारबी को सारी बात बता दी। बारबी ने मुझे पुलिस के पास जाने और गैब्रियल को बात बता देने की सलाह दी। बारबी से खुलकर बात करने के बाद मैं बहुत रिलैक्स फील कर रही थी और अब मैं इस मुद्दे को यहीं ख़त्म कर देना चाहती थी। अगले दिन सुबह चार बजे मुझे नींद नहीं आ रही थी और तभी एक आवाज़ ने मेरा ध्यान अपनी ओर खींचा। ये आवाज़ गार्डन से आ रही थी। मैंने गैब्रियल को उठाने की कोशिश करी, वो खिड़की तक आया लेकिन बाहर चेक करने के लिए नहीं गया। वहाँ उसे कोई नहीं दिखा और वो वापस सोने चला गया और मैं सारी रात सुबह तक खिड़की के पास ही बैठी रही। तो बस आज के लिए इतना ही। अब मैं मिलूंगा आपसे एक नई वीडियो में। तब तक के लिए be safe, stay healthy and keep reading. Bye.